जैसा कि आप मेरी पिछली वीडियो में देख चुके हैं कि जब मैंने मक्खन बनाया था तो उसका घी बनाने से पहले मैंने थोड़ा सा मक्खन अलग से एक बाउल में निकाल लिया था। उसी बटर में हम अब सबसे पहले बारीक कटा हुआ धनिया डालेंगे। ये मैंने पहले से ही बारीक काट के रखा हुआ था। ये है थोड़ा सा चिली फ्लेक्स और फिर इसके बाद डालेंगे हम ये ऑरिगेनो फ्लेक्स। ये दो चुटकी नमक डाला है। नमक कम रखना है क्योंकि जो हमने ऑरिगेनो डाला है उसके अंदर भी सॉल्ट होता है। अब इसे अच्छे से हमने मिक्स करना है। बच्चों को इस मक्खन में ब्रेड सेक कर दोगे तो ये बच्चों को बहुत ही पसंद आएगा। अब इसे बटर पेपर पर सेट कर सकते हैं। अगर बटर बटर पेपर नहीं है तो उसकी जगह आप एल्यूमिनियम फॉइल का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप किसी भी कटोरी, कोई भी बाउल में भी इसे सेट कर सकते हैं। फिर इसे जमने के लिए थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख दें। आजकल सर्दियों में इसे जमने में ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा तो ये 10 से 15 मिनट के अंदर ही जमकर तैयार हो जाएगा। और ये हमारा मसाला बटर बिल्कुल तैयार है। पिछली वीडियो में मक्खन निकालते वक्त जो छाछ बची थी, नेक्स्ट वीडियो में मैं उसकी रेसिपी लेकर आने वाली हूँ। तब तक के लिए बने रहे मेरे साथ। फ़िलहाल अभी के लिए bye bye and take care.